ये ना समझो टीवी सस्ता है तो ले आए, चलो। टीवी घर में आ गया तो महंगा पड़ता है बहुत। नमस्कार, सलाम, Newsclick में आपका स्वागत है। अपने मित्र ओम प्रकाश नदीम का ये शेर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन अब नए संदर्भों में सोचता हूँ तो लगता है कि बेहद सटीक है। और रवीश कुमार भी यही कह रहे हैं कि टीवी बहुत महंगा पड़ने लगा है, यह आपको बीमार कर सकता है, पागल बना सकता है।
टीवी कम देखिए, इस पर या तो झूठ का प्रोपेगेंडा चलता है, नेता की नेतागिरी चल रही है, आपको या आपके बच्चे को मानव बम में बदलने के लिए हिंदू मुस्लिम डिबेट चलाया जाता है।
एक टीवी का व्यक्ति ऐसा क्यों कह रहा है, आखिर क्या वजह है? इसी को जानने के लिए हम आज आए हैं खुद रवीश कुमार जी के पास। रवीश जी, आपका स्वागत है। बहुत सीधा सहज सपाट सवाल कि आपने जनता से अपील की है कि इन ढाई महीनों के लिए टीवी देखना बंद कर दें, आपने ऐसा क्यों कहा?
आ, बहुत सोच समझ कर कहा, क्योंकि यूँ तो पिछले पाँच सालों में अगर आप टेलीविज़न को देखें, न्यूज़ चैनल को, तो उसमें एक नेशनल सिलेबस चला और वो नेशनल सिलेबस क्या था, जो बीजेपी और नरेंद्र मोदी सरकार को सूट करने वाला नेशनल सिलेबस था,
जो हिंदू गर्व की बात करेगा वही देश पे राज करेगा।
बैठ जा मौलाना, बैठ बैठ और सुन, कितना भी चिल्लाएगा मंदिर वहीं बनेगा।
जिसके अंडरटोन में एक हिंदू राष्ट्र की अवधारणा थी और जिसके ऊपरी सतह पर हिंदू मुस्लिम डिबेट चलता था और उस हिंदू मुस्लिम डिबेट के कई रूप थे, कई कई कोर्स थे, जैसे तीन तलाक हो गया, जैसे भारत पाकिस्तान हो गया, जैसे अखलाक का मामला हो गया, और जिसमें कलबुर्गी तक की जब हत्या हुई एक साहित्यकार की और साहित्य अकादमी ने जब शोक प्रस्ताव पास नहीं किया तो लोगों ने अपने पुरस्कार लौटा दिए, पर उसको एक अवार्ड वापसी गैंग बना दिया।
पुरस्कार वापस करने में जो असली मुद्दा था उसके पीछे मोदी जी का विरोध भी एक मुद्दा हो सकता, इसलिए मैंने ऐसा कहा कि ये कुछ राजनीतिक जैसा है।
जबकि एक लोकतंत्र में ये सब स्वाभाविक चीज़ें हैं कि अगर हाँ साहित्य अकादमी है जो हमें अवार्ड देती है, जो हमारी संरक्षक है एक तरह से, वो एक साहित्यकार के मारे जाने पर इस तरह से देर कर दे शोक सभा प्रस्ताव करने में, तो इसी का तो विरोध था लोगों में। तो ये इस तरह के अनेक सब्जेक्ट चले, जैसे जो हिंदू गौरव वाले सब्जेक्ट थे, जिसमें आप पद्मावत का भी हफ्तों चला उसमें डिबेट, और टेलीविज़न चैनल की स्क्रीन को आप देखिए तो उनकी भाषा बदल गई है। तो जो कंटेंट है उसमें वो जनता का कंटेंट नहीं है, वो एक पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट का कंटेंट है। उसको उसके प्रभाव को बढ़ाने वाला कंटेंट है। एक कारण ये है। दूसरा कारण ये है कि टेलीविज़न में सूचना लाने के सारे तंत्र ध्वस्त कर दिए गए हैं। अब रिपोर्टर नहीं है, पांच एंकर हैं, ठीक है। ये सुनने को मिलता है कि आ, रिपोर्टर के आ, सोशल मीडिया प्रोफाइल को देखा जा रहा है कि वो कहीं सरकार की आलोचना तो नहीं कर रहा है, उसकी शिकायतें की जा रही हैं, उसके आ, उसके अन्य गतिविधियों पर नज़र रखी जा रही है। ये भी सुनने को मिलता है कि जो मालिक हैं, और अब लोगों का ध्यान चैनलों के मालिकों की तरफ जाना चाहिए और उनका नाम लेकर अब बोला जाना चाहिए कि ठीक है आप बिजनेस करते हैं, आपको सबके पास उठना बैठना होता है, बहुत ज़रूरी है वो आपका हिस्सा। लेकिन अब ये सुनने को आता है कि सीधा अगर आप एडिटर से आपकी कोई बात नहीं जचती तो मालिकों से शिकायत की जाती है। और आज ही मैंने जैसे लिखा है कि कि सबको एक ब्रीफकेस ब्रीफकेस मिल रहा मिल रहा है, तो वो ब्रीफकेस क्या है, निर्देश है वो, और निर्देश को आप किसी भी तरह से उसको पढ़ सकते हैं। तो अब जो बाकी ढाई महीने हैं इसमें कोई सूचना आनी नहीं है, कोई नई सूचना आनी हो। जैसे हिंदी चैनलों ने बताया कि विदेश नीति के मामले में नरेंद्र मोदी बहुत सफल हैं, वो विदेश यात्राएं उनकी सफल रही हैं, विदेश नीति क्या सफल रही, दोनों में अंतर है। तो विदेश यात्रा कैसे सफल रही कि वो एक जहाज़ लेकर जाते हैं, ठीक है, और उतरते हैं और वहाँ पे भारतीय लोगों को बुलाते हैं कि स्टेडियम में जमा करते हैं, खर्चा पानी जो भी दालमोट लड्डू एक, एक समोसा चमचम दिए तो उसमें खर्चा ही हुआ, मोदी मोदी का नारा हुआ और चले आए। तो वो विदेश में आपने भारतीयों का आयोजन किया। हमें ये आप ये नहीं पूछते हैं कि ऐसे आयोजनों को लेकर कितना खर्च हुआ सरकार का और ये क्यों ज़रूरी था। तो ये विदेश यात्रा का हिस्सा हुआ, उसके बदले में आपने विदेश नीति में क्या हासिल किया, ये आपको उन चैनलों पर बहुत सीमित या बहुत ही कम या नगण्य चर्चाएं मिलेंगी। अब लोगों के दिमाग में बैठ गया कि विदेश नीति के मामले में उन्होंने बहुत कमाल कर दिया है, लेकिन कोई बताने के लिए तैयार नहीं है कि उनकी विदेश नीति कहाँ अच्छी है कहाँ ख़राब है, इसका कोई मूल्यांकन नहीं है, मगर आम लोगों में ये धारणा बन गई है। तो सूचना जमा करके जो ये धारणाएं हैं उनके समानांतर तथ्य रखना, सवाल रखना असंभव है। मतलब इनके मालिकों के लिए औकात की बात नहीं है, एडिटर के लिए औकात की बात नहीं है, रिपोर्टर तो खैर बेचारा अपनी नौकरी कहाँ तक बचाएगा। तो अब कुछ नया नहीं आना है इसमें, अब और ज़्यादा उसको एक झुंड बनाना है तो आप बंद कर दीजिए। जब आपको पता है, आप सीधा बीजेपी की सभाओं में जाइए, आप न्यूज़ चैनल के पास क्यों जा रहे हैं? आप जाएंगे तो आप एक राजनीतिक गतिविधि कर रहे हैं और आप अच्छा काम कर रहे हैं। बीजेपी की सभा में जाना अच्छा काम है कि आप उसके नेता को सुनने गए हैं, बजाय इसके कि न्यूज़ चैनल जिसका काम कुछ और था उसको आप बीजेपी का समझ कर देख रहे हैं, ये आप गड़बड़ कर रहे हैं। तो मैं जनता से कह रहा हूं कि आप बीजेपी की सभा में जाएं, पसंद कर सकते हैं, पर मुझे बताइए कि बीजेपी को पसंद करने के लिए, नरेंद्र मोदी को पसंद करने के लिए भारत की पत्रकारिता को इस पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट की जूती बनाना क्या ज़रूरी है?
जी।
ये सवाल मैं दर्शक से भी नहीं करता हूँ, ये सवाल मैं आरएसएस के लोगों से भी करता हूँ और ये सवाल मैं बीजेपी के सपोर्टर और नेताओं से भी करता हूँ कि क्या ये ज़रूरी है कि नरेंद्र मोदी को जीत दिलाने के लिए या उन्हें पसंद करने के लिए भारत की पत्रकारिता को बर्बाद कर दिया जाए और उसे बर्बाद होते हुए देखा जाए। ये लोगों को तय करना है। तो मैं चाहता हूं कि लोग इसको सोचें। टीवी नहीं बंद करना चाहते हैं, थोड़ा समय ले लें, है ना।
जी।
वो खोल के देखना चाहते हैं, देख लें। वो सौ चैनल देखेंगे पर उनको एक ही प्रकार का कंटेंट, एक ही प्रकार की सामग्री नजर आएगी। ये भयावह है। इसीलिए मैं कहता हूं कि कुछ लोगों ने कहा कि आप आप कौन होते हैं लोगों को बोलने वाले।
जी।
अब अगर सौ न्यूज़ चैनल मिलकर लोगों का चॉइस लिमिटेड कर दे, वो तय करने लगे कि हम आपको यही दिखाएंगे, तो उन चैनलों को बोलना चाहिए, उनके बारे में बोला जा सकता है कि इनको नहीं देखा जाना चाहिए।
जी। बेशक।
ठीक है, क्योंकि ये चॉइस मैं नहीं डिक्टेट कर रहा हूँ, ये चॉइस न्यूज़ चैनल डिक्टेट कर रहे हैं कि आपको बीजेपी और उसके प्रोपेगेंडा के अलावा हम कुछ नहीं दिखाएंगे। दिखाने के लिए दिन में थोड़ा दो तीन बजे राहुल गांधी का दो तीन मिनट का वो आ, रैली दिखा देंगे, लेकिन शाम का प्राइम टाइम बीजेपी का एजेंडा का रहेगा और बीजेपी के प्रवक्ताओं का रहेगा। तो इसलिए मैं कहता हूं कि भारत के जो नागरिक हैं वो एक सरकार चुन रहे हैं, ज़रूर चुनें, आ, उसमें कोई बुराई नहीं है नरेंद्र मोदी को पसंद करने में, बहुत अच्छी बात है, लेकिन भारत की पत्रकारिता को ध्वस्त करने में योगदान ना करें, क्योंकि अगर एक बार इस जर्नलिज्म को आपने ख़त्म किया, उसको मान्यता देके, तो ये जो सौ टेलीविज़न चैनल है ना, वो सिर्फ बीजेपी की आवाज़ नहीं बन रहे हैं। उनका बीजेपी का की आवाज़ बनना ये साबित करता है, ये बताता है कि मीडिया ने लोगों की आवाज़ बनने का काम ऑफिशियली छोड़ दिया है।
अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सीने का असली साइज हिन्दुस्तान को पता चला है, जो छप्पन इंच नहीं बल्कि पचास इंच का है।
तो इसलिए मैं कहता हूं कि आप दर्शक हैं, आप क्यों चाहते हैं कि आपकी आवाज़ समाप्त कर दी जाए? ये तो आप नहीं कर सकते ना। आप जब अपनी आवाज़ नरेंद्र मोदी को चुनकर देश को बताना चाहते हैं कि ये हमारी आवाज़ है, तो आप दूसरी तरफ इन न्यूज़ चैनलों के जरिए अपनी आवाज़, फिर आपकी आवाज़ कौन बताएगा? तो इसलिए लोगों को न्यूज़ चैनल नहीं देखना चाहिए।
तो इकहरी सूचना मिलना या एक ही तरह की सूचनाएं मिलना, ये और कितना बड़ा खतरा है ये?
ये बहुत बड़ा खतरा है। अब नहीं संभव है, क्योंकि न्यूज़ चैनल में रिपोर्टर अब नहीं है, अब एंकर हैं।
जी।
हम ही से लोग कहता है आप बंगाल पे बोलिए, हम ही से लोग बोलता है चीन पे बोलिए, है ना।
जी।
अखबार पढ़ने का टाइम नहीं रहता, आधे एंकर तो दो पेपर पढ़ के नहीं आते होंगे, ठीक है, हाँ, वो पांच लोग पर्ची दे के गूगल से निकाल के दे दिया, उसी में डिबेट करते हैं।
जी जी, वो तो चार लोग बैठाए और डिबेट उन्होंने।
तो डिबेट करने में कोई मेहनत नहीं है।
मैं जो करता हूँ उसमें बहुत मेहनत है, मेरी हालत ख़राब हो जाती है। वो मतलब ढाई तीन हज़ार शब्द टाइप करने पड़ते हैं, उसमें भी रिसर्च करके। तो जो मैं रिसर्च करता हूँ उसमें भी प्राथमिक सूचनाएं नहीं होती, नई सूचनाएं नहीं होती हैं। तो बहुत सारी योजनाएं हैं, जैसे उज्ज्वला है तो कोई रिपोर्टर घूम रहा है कि वो सही है कि गलत है, कोई रिपोर्टर घूम रहा है कि एलईडी क्या है, क्या जो इतनी सरकार दावा करती है उस एलईडी में किस एक कंपनी को फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, क्या उस व्यापार के ज़रिए कोई एक ऐसी कंपनी बन गई जो पीछे से किसी और की मदद कर रही है, हमको मालूम नहीं है। तो हम बहुत सारी चीज़ें नहीं जानते हैं। लोगों में ये धारणा है कि आजकल तो कई न्यूज़ चैनल हो गए हैं, ये बात सही है, लेकिन लोगों को ये बताना पड़ेगा कि कई सौ न्यूज़ चैनल होने के बाद भी सूचना अब एक ही प्रकार की है। तो अगर इतनी बड़े बड़ी दुनिया में अगर एक दो प्रकार की सूचना आपके पास हो, उतनी ही हो, तो मैं उसको कहता हूं कि आप सूचना विहीन अवस्था में हैं, आप एक इंफॉर्मेशन लेस वोटर हैं, आपको कुछ पता नहीं है सिवाय इसके कि आप नरेंद्र मोदी को पसंद करते हैं या आप राहुल गांधी को पसंद करते हैं।
असली हिंदू वर्सेस ढोंगी हिंदू, क्या टोपी पहनाकर, जालीदार टोपी पहनाकर 2019 की जंग जीत जाएगी कांग्रेस?
आप विपक्ष को भी ये सलाह दे रहे हैं, उनसे भी कह रहे हैं कि आप अपना प्रतिनिधि डिबेट में मत भेजिए, तो इसके इसकी क्या वजह है? और विपक्ष क्या ऐसा उसके लिए कि ये अवसर होता है अपनी बात पहुंचाने का, क्या वो ये इसे खो दे?
पर विपक्ष देख ले कि उस स्क्रीन पर उसे वो अवसर मिल रहा है, जो सवाल भेजे जा रहे हैं, जो सवाल तय होते हैं, वो किसकी तरफ से सवाल तय होते हैं, है ना। ये विपक्ष देख ले, अगर उसको लगता है कि उसे बराबरी के तौर पर उसको आ, मिल रहा है तो जाए, लेकिन उसको कब मिलता है, कब मिला है, वो वहां पर बैठा है। अब एक बीजेपी के प्रवक्ता होते हैं, एक आरएसएस के विचारक होते हैं, बताइए सारे विचारक आरएसएस के टीवी में आ गए, बाकी कहाँ है? बाकी को तो चुनाव प्रबंधन के काम में लगा दिया गया है, पन्ना प्रमुख बना दिया गया है। बड़े बड़े प्रचारक सुनते थे कि ये बौद्धिक लोग होते हैं, पर उनको पर्ची फाड़ के पकड़ा दिया, ये लोग बारह घरों में घूमते रहो। तो प्रचारकों का भी एक तरह से उनकी प्रतिष्ठा का देखिए क्या हाल हो गया, वो भी नहीं बोल पा रहे हैं कि हमारी हालत जो है वो पन्ना प्रमुख की हो गई है। तो ये जो स्थिति है कि विपक्ष को स्पेस नहीं मिलता है। और मुकुल जी आप रिसर्च कीजिए, कोई कोई भी रिसर्च करे, बात यह है कि मैं कोई भावुकता में नहीं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि हिन्दुस्तान के जो ये न्यूज़ चैनल हैं, और देखिएगा ये बात साबित होगी, ये बात साबित होगी कि हिन्दुस्तान के न्यूज़ चैनल ने इस देश की डेमोक्रेसी को कुचला है। ये फ्रंटल हथियार हैं, वेपन हैं उन खतरों के जिनके बारे में हम सब पढ़ते रहते हैं, सतर्क रहते हैं। एक आदत सी हो गई है कि आपको सतर्क रहना, सवालों से देखना है। तो इसमें आप देखिए कि विपक्ष का कुछ भी नहीं है। नरेंद्र मोदी की जब सभा होती है तो दो घंटे तक लाइव चलता है, हाँ? अगर दिन में तीन सभा होती है तो दो दो घंटे तक, तीन घंटे सारे कार्यक्रम गिर जाते हैं।
आप इस बात से सहमत हैं?
आप सहमत हैं भाई? आप सहमत हैं? राहुल गांधी की सभा होती है तो ब्रेक नहीं लिया, कभी कभी उनका ब्रेक बढ़ता है, नहीं तो हमेशा ब्रेक ले लिया जाता है।
जी जी।
वो शुरू करते हैं, गिर जाता है, ठीक। बाकी जो और नेता हैं उनका दिखाया नहीं जाता है।
दिखाया नहीं जाता।
तो पूरे देश में पाँच साल तक लगातार आप एक ही आदमी को दिखा रहे हैं, उसमें भी क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं कि आ, बता नहीं रहे हैं कि इन्होंने अपनी छवि बनाने के लिए क्या क्या किया है और इसकी हकीकत क्या है, वो सब कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ धारणा पे आप वो बना रहे हैं। तो मुझे लगता है कि विपक्ष को नहीं जाना चाहिए, उसमें विपक्ष की कोई जगह नहीं है उसमें।
तो ये जो आप कह रहे हैं जी आ, पर ये 2014 से के पहले से ये शुरू हो गया।
नहीं नहीं, ये 2014 के बाद से शुरू हुआ। ऐसा नहीं है कि टेलीविज़न में पतन पहले से नहीं था।
हाँ, उसी समय जो बनने लगा था। जी जी।
पतन की प्रवृत्तियां और प्रकृतियां अलग अलग समय में अलग अलग होती हैं। पर इस तरह से एक एक हिंदू नहीं, विपक्ष की कमजोरी कैसे है?
तो इसे हम क्या समझे, विपक्ष की कमजोरी या सत्ता की मजबूती क्या है?
अगर तमाम तरह के अखबार विपक्ष को तय कर लें, है ना, अमित शाह के चैम्बर में बैठ के तय कर लें कि हमको विपक्ष को नहीं छापना है, तो आपकी नज़रों से वो विपक्ष गायब है, तो विपक्ष कैसे कमज़ोर है,
जी जी। नहीं चाहता नहीं, मैं कह रहा हूँ कि 2000 पहले 14 से पहले ये विपक्ष था, अमित शाह विपक्ष थे।
है ना? ये कभी नहीं हुआ। पहले भी पत्रकारिता में पतन पतन की स्थिति रही, लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि मीडिया की स्पेस से विपक्ष को गायब कर दिया गया।
जी जी।
अभी तो थोड़ा बहुत आपको दिख रहा है क्योंकि लोग अलर्ट हुए हैं, लेकिन आप पहले के चुनावों की जाके चैनल का कवरेज देखिए तो आपको विपक्ष की कहीं आवाज़ नज़र नहीं आई। रैली की रैली विपक्ष की गायब की गई।
बिल्कुल, बेशक बेशक।
आप देखिए तो ये हम कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं? हम ना चुने विपक्ष को, ये बहुत अच्छी बात है, है ना, कि आप अपना विकल्प सोच समझ के आप कहते हैं ठीक है, हम इनके लायक, हम इनको चुनने लायक नहीं समझते हैं। लेकिन ये चुनाव मीडिया ने अपनी तरफ से क्यों किया कि हम विपक्ष को नहीं दिखाएंगे? उसके सवाल पे नहीं पूछा जाता है, उसके सवाल पे आ, नहीं। कल स्मृति ईरानी एक प्रेस क्लिपिंग के आधार पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, वो सरकार में है भाई, और वो डिफेंस डील के मामले में एक प्रेस में छपी खबर का प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं।
जी जी। बेशक बेशक। खबर क्या था? जी
फिर उनकी सरकार ने पाँच साल क्या किया, है ना, उनकी सरकार ने क्या किया?
जी, आपने सवाल उठाया इस पर। जी।
तो इस तरह के सवाल नहीं पूछे जा रहे, इस तरह के सवाल नहीं पूछे जा रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी आप जो स्कूल शुरू नहीं हुए हैं, जिसमें मास्टर नियुक्त नहीं हुए, उसका उद्घाटन कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? आप गोदाम के उद्घाटन के लिए जा रहे हैं, सौ सभाएं कर रहे हैं, इसके पीछे जो जनता का हजारों करोड़ रुपया खर्च हो रहा है, क्या वो जरूरी था?
तो मैं ये जानना चाह रहा था कि एक टीवी का व्यक्ति जब ये कह रहा है तो बड़ा तकलीफदेह होता है कि टीवी मत देखिए, तो क्या कोई और चारा नहीं बचा?
आपको सूचना नहीं मिल रही है। आप अगर इस भ्रम में रहना चाहते हैं कि आपको सूचना मिल रही है तो आप घूमते रहिए, मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है। मैं कोई ये तकलीफ दे बात नहीं है, ये फैक्ट बात है।
आ, तो ये सिर्फ टीवी ही क्यों? आ, जी
ये इसमें तकलीफ की क्या बात है? ये फैक्ट है आज के समय का कि ये टेलीविज़न अब इसमें दम नहीं है।
जी।
आपके प्रति जो मैंने दो शब्द इस्तेमाल किए हैं, अगर आप मुझे मजबूर करेंगे तो मैं दोबारा इस्तेमाल करूंगा।
चलिए सर, फिर थैंक यू सर.
और ये पत्रकारिता मालिक और सत्ता पक्ष के साठगांठ की ही नहीं है। इस साठगांठ में ये तय होता है कि हमको विपक्ष का या असहमति का हर सवाल, ऐसी हर सूचना को गायब कर देना है। तो आप सूचना गायब कर सकते हैं, लेकिन सूचना नहीं गायब हो रही है, जनता गायब हो रही है।
बेशक।
हजारों की संख्या में लोग जमा होते अपनी आवाज़ उठाते हैं और उन सैकड़ों चैनलों में उनको कोई प्रतिनिधित्व नहीं दिया जाता है।
जगह नहीं।
तो आप देखिए कि आप विपक्ष के संदर्भ नहीं, जनता को इस टेलीविजन ने गायब किया है, उसकी जगह पर अपने समर्थकों को जनता घोषित कर दिया कि ये मेरे दर्शक हैं जो ट्रेंड करा देते हैं।
जी जी।
आप मुझसे असहमति होते होते रहिए, मुझे अच्छा लगेगा कि आप मुझसे असहमत हैं, लेकिन मैं यही कह रहा हूं कि इन सैकड़ों न्यूज़ चैनलों ने मिलकर जनता दर्शक के सामने चॉइस को, पसंद को लिमिटेड किया है, बल्कि एक ही तरह की सूचना दी है।
लिमिटेड।
तो जब न्यूज़ चैनल, सैकड़ों न्यूज़ चैनल मिलकर आपको डिक्टेट कर रहे हैं कि आपको यही देखना है, तब वैसी स्थिति में ये सवाल जायज़ है, ये बात कहना ठीक बात है, तार्किक बात है कि कम से कम ढाई महीने के लिए आप इन न्यूज़ चैनलों को ना देखें।
जी। और अखबार?
वही बात है, अखबार का भी वही हाल है।
क्या थोड़ी गुंजाइश है?
अखबार का भी मैं उनसे, मैं तो चूंकि टीवी का माध्यम का व्यक्ति हूँ, हिंदी अखबारों की स्थिति बहुत ख़राब है।
जी। हम्म। जी।
बहुत से उनके फ्रंट पेज देखिए आप, दैनिक जागरण का, हिन्दुस्तान का, आ, और भी जो आ, पत्रिका है, दैनिक भास्कर है, बहुत तरह के ऐसे अखबार हैं।
जी जी।
कभी कभी आपको दिखेगा, लेकिन कुछ अखबारों में तो पिछले दो महीने से मैं देख रहा हूँ कोई खबर ही नहीं है, कोई खबर नहीं है, कोई जानकारी, कोई नया तथ्य नहीं दिया जा रहा है। तो और वो उनकी अपनी रिपोर्टिंग बंद हो गई है, रिपोर्टर के नाम गायब हैं पन्ने से।
बेशक।
तो जब आप हिंदी का एक अखबार रोज़ पढ़ रहे हैं, आपको लगता है आप सूचना ले रहे हैं, ठीक है, लगता होगा आपके पास वक्त नहीं है इसको क्रिटिकली देखने का।
जी।
हम लोगों को खुद ये क्या कोई किसी के विरोध में ये बात समझ में नहीं आई है, बीस साल बाद जाके ये समझ में आई है कि ये इन्फॉर्मेशन के ज़रिए किस तरह की क्लिनजिंग हो रही है, यानी सफाई हो रही है आपके दिमाग में कि अब आप एक ही तरह के दिमाग में आपकी छवि होगी। ये खतरनाक स्थिति है, आप प्लीज़ समझिए, मेरी बात उतनी ज़रूरी नहीं है कि ये मैंने ऐसा कह दिया, मैं किसी फ्रस्ट्रेशन में नहीं कह रहा हूँ। आप हिंदी अखबारों में सरकार को क्वेश्चन करने वाले कोई सवाल आपको या कोई रिपोर्टिंग आपको नहीं दिखेगी। एक आध या अपवाद में दिख जाए तो इसको लेकर आप जनरलाइज नहीं कर सकते कि सब ठीक है।
जी जी।
जबकि हिंदी के पत्रकार बड़े धाकड़ और माहिर लोग होते हैं, उनके पास सत्ता और समाज दोनों की थोड़ी बेहतरीन समझ होती है।
जी।
इसके बाद मैं नहीं मान सकता कि उनके पास खबरें नहीं होती हैं, होती हैं। और मेरे तक यही सूचना आती है जब वो कहते हैं कि आप कर लीजिए, हमारे यहाँ तो छपेगी नहीं। ये एक ट्रेंड बन गया है कि आप कर लीजिए, हमारे यहाँ तो छपेगी नहीं। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि हिंदी के अखबार हिंदी के पाठकों की हत्या कर रहे हैं। तो पाठक की हत्या कैसे होती है? अगर आप पाठक को सही सूचना ना दें, एक ही प्रकार की सूचना दें, उसको अंधेरे में रखें, उसको इन्फॉर्मेशन लेस बना दें, तो आपने पाठक की हत्या कर दी ना। तो अगर किसी को अपनी हत्या का इतना शौक है कि रोज़ मैं अपने हत्यारे को तीन रुपया या पाँच रुपया देना चाहता हूँ, तो मैं उससे नमस्ते करता हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ। लेकिन जो मुझे बात समझ में आई वो मैंने लोगों के सामने रख दी।
पर बात इससे आगे निकल गई। आपने कहा मान लीजिए हम टीवी बंद कर दें, बहुतों ने कर भी दिया और बहुत लोग काफ़ी समय से नहीं टीवी देख रहे, डिबेट तो बिल्कुल ही छोड़ दिया है देखना उन्होंने। लेकिन यही प्राइम टाइम जब पाँच पाँच मिनट की क्लिप हमारे मोबाइल में, हमारे व्हाट्सएप जिसे आप कहते हैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, उसके ज़रिए हम तक पहुंच रही है, तो जो भी माध्यम हमारे पास है उस पर वही आ, सब कुछ आ रहा है, तो फिर कैसे बचें?
भले ही आप मुझे भी ना देखें, लेकिन टीवी कम देखिए। बहुत से लोग अब सोशल मीडिया पर उन चैनलों की करतूत को लेकर लतीफ़ा बना रहे हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने ये नहीं कहा कि आप मेरा देखिए।
नहीं, उसकी
जब मैंने कहा कि टीवी मत देखिए, उसमें मैं भी शामिल हूँ, उसमें मैंने कोई अपवाद नहीं रखा।
बेशक।
उसका कारण मैं बताता हूँ कि 200 संख्या का एक वृत्त है, दो सौ तरह की सूचनाएं हैं। एक मैं तो नहीं दे सकता ना सारी 200 सूचनाएं, तभी तो एक बड़े लोकतंत्र में कई अखबार होते हैं और कई न्यूज़ चैनल होते हैं। तो जब 200 में से 199 सूचनाएं एक ही प्रकार की हो जाएं और एक मैं अलग भी बता रहा हूं, तो भी मैं सारी सूचनाओं के साथ न्याय नहीं कर रहा हूं।
नहीं कर
तो आपको लगता है कि मैं प्रासंगिक हूं या महत्वपूर्ण हूं, दरअसल मैं भी उसी इंफॉर्मेशन लेस सोसाइटी का पार्ट हो गया हूं। तो मैं, मैं, मेरे मेरे ज़रिए जो सूचनाएं दी जा रही हैं वो बहुत एक बिंदु के बराबर है। जो काम सबको करना चाहिए था या उसमें से किसी आधे को करना चाहिए था या सत्तर प्रतिशत को करना चाहिए था, वो अगर एक या कोई दो कर रहा हो या किसी एक चैनल में एक कार्यक्रम कर रहा हो या किसी एक बड़े से चैनल में कोई एक एंकर कर रहा हो, वो महत्वपूर्ण नहीं है। उसको भी नहीं देखा जाना चाहिए, उसको बंद कर देना चाहिए। जब आपको ये स्थिति स्वीकार करनी होगी कि आपको इन माध्यमों से अब सूचना नहीं मिल रही है। अगर आप इतना कमज़ोर बनना चाहते हैं, आप तो, ये आपका फैसला है।
नहीं, पर ये दो माध्यम हुई, एक हमारा तीसरा माध्यम हमारे हाथ में मोबाइल। मैं कह रहा हूँ कि इसमें भी वही चीज़ें आ रही हैं, जब फिर कैसे बचा जाए,
तो इसमें तो वही चलेगा ना कि इस मीडिया में इस ये पूछा जाए, बचने का एक ही तरीका है कि पहले पूछा जाए कि ऐसा क्यों है।
पूछा जाए। बेशक बेशक।
अगर आप पूछ नहीं रहे हैं तो फिर आप अपने बचने को लेकर गंभीर नहीं हैं। अगर आपको लगता है कि ये सब खेल आ, मीडिया में पहले भी होता रहा, आपातकाल में और इस काल में उस काल में, ये कभी भी नहीं हुआ। पत्रकार ज़रूर सरकार के करीबी रहे, अखबार भी रहे, लेकिन एक खबरों को लेकर प्रतिस्पर्धा रही, तो उससे यहाँ नहीं तो वहाँ खबरें, यहाँ चिंगारी नहीं फूटी तो वहाँ फूट गई, यहाँ फूट गई तो वहाँ फूट गई, तो लोगों में अलग अलग तरह की सूचनाएं पहुँच रही थी।
बेशक।
अब वो बात नहीं है।
अब वो संभावनाएं खबरों को लेकर प्रतिस्पर्धा कि मैं इसी खबर को और नई जानकारी के साथ ऐसे करूंगा और इसी खबर को मैं और दूसरी जानकारियों के साथ इस एंगल से करूंगा, ताकि देखने वाला अगर दो चैनल देख ले तो उसको बड़ा व्यापक परिप्रेक्ष्य मिलता है। अब वो सब सीमित है। आप देख लीजिए कि हफ्तों भर पुलवामा के बाद सरकार के एजेंडे की तरफ से युद्ध का उन्माद फैलाया गया।
जी
आज आप मसूद अजहर के बारे में जब चीन का जो फैसला आया, क्या आप वही एंकर और वही सेना के रिटायर्ड लोग आके स्टूडियो में बोल सकते हैं कि पीएम मोदी को चीन पर हमला कर देना चाहिए?
जी।
उन तमाम लोगों को जो हमारे जोश में ये कहते हैं कि इस स्टूडियो में रहकर क्या बातें करते हो, सीमा पर जाकर लड़ो, तो हम भारतीय सेना के भी आगे फ्रंट लाइन बनने के लिए तैयार है, ये वचन देता हूं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।
अब वही आपने जो कहा नीति वाली बात, वही नीति दिख रही है।
बोल सकते हैं और वो सुपर लगा सकते हैं? नहीं, अब नहीं लगाएंगे, क्योंकि यही लोग एक एजेंडा के कॉम्प्लेक्स में हैं, उसमें न्यूज़ चैनल उसका पार्ट है। आप समझिए, हमारे जो न्यूज़ चैनल हैं वो बीजेपी के ऑफिशियल जनरल सेक्रेटरी हैं। अब बीजेपी का, आप बीजेपी को भी देखिएगा अंत में, और उसके जनरल सेक्रेटरी को भी मैं कहता हूं कि आने वाले दिनों में वो रिडंडेंट हो जाएगा, वो महत्वहीन हो जाएगा, क्योंकि उसका जनरल सेक्रेटरी तो एंकर बन गया है। जो न्यूज़ एंकर हैं वो भारतीय जनता पार्टी के नए महासचिव हैं। इतना आसान नहीं है, आप देखिए कि उनके साथ पूरे उसी तरह का बर्ताव होता है।
पर एक पूरा वर्ग इस दूसरी तरफ से भी हमलावर है, जैसे हम और आप भी कहते हैं Godi Media, पर उधर भी मैंने आवाज़ें सुनी कि डिज़ाइनर पत्रकार।
नहीं नहीं, ये कहने से क्या हो जाता है, जो वे सरकार की गोद में जो बैठे हैं, है ना, उनके पास नैतिकता नहीं है ना, उनके पास नैतिकता नहीं है।
जी जी, ये बड़ी बात।
वो कहने के लिए कह रहे हैं तो कुछ भी कह सकते हैं।
हाँ, तो मैं सोचकर
तो अपने कपड़े और कोट की कीमत बता दें लोग, अपनी गाड़ियों की कीमत बता दें कि आप किस गाड़ी से आते हैं, डिजाइनर कौन है वो तो पता चलेगा ना, उसी से तय हो जाए कौन कहाँ रहता है, इससे भी तय हो जाए।
जी।
अगर इससे तय करना तो अगर आप सरकार की गोद में बैठ के, है ना, और जो सड़क पर है, जो सरकार के सामने उसको डिजाइनर कहें, ये ये चलेगा नहीं।
जी जी,
वो डिजाइनर नहीं होता है, वो पब्लिक है। हम पब्लिक के पार्ट हैं, हम डिजाइनर नहीं हैं।
आ, कुछ दोस्तों से बातचीत हो रही थी, दरअसल ये मैं इसलिए भी आपके पास आया जब ये आपकी अपील आई तो कुछ दोस्तों ने कहा शायद ये पलायन है और क्या एक समस्या या बुराई से हम मुंह चुरा लें, उससे लड़ने के कुछ तरीके औजार हमें विकसित करने होंगे।
वो बताएं उन्होंने पाँच साल में कौन से औजार विकसित किए हैं, कौन से तरीके विकसित किए हैं, बताएं। किसी बात को जैसा है वैसा कह देना पलायन कैसे है? इसका मतलब है कि उन्हें पलायन को लेकर कोई समझ नहीं है।
दो हजार रुपए के हर एक नोट पर एनजीसी यानी नैनो जीपीएस चिप लगा हुआ होगा। तो शांति से जरा थोड़ी देर बैठिए और सोचिए।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या?
ये बहुत हिम्मत की बात है कि आप टीवी में काम करते हुए ये बात कह दें कि आप ढाई महीने तक न्यूज़ चैनल ना देखें। आपको लगता है ये पलायन है?
आपको लगता है कि मैं ये बात किसी शौक से कह रहा हूँ? मैं अगर इस बात में यकीन नहीं होता तो मैं नहीं कहता। मैं आपको फिर बताता हूँ कि पर्याप्त अध्ययन के बाद मैं बहुत काम करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि बाकी जो एंकर काम करते हैं उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग दिन भर की बना ली जाए और मेरी भी बना ली जाए, उस पर भी एक दिन बात हो जाए।
जी जी नहीं, हम तो सब हैरत में हैं ही कि आप इतना लिखते बोलते हैं और लिखते भी हैं सुबह को।
ठीक है कि मैं बहुत काम करता हूँ, तो उस काम करने के दौरान रोज़ाना कई सौ लोगों से बात करने के दौरान उसके अनुभव का ये सार है।
जी
मैं आपको बता रहा हूँ कि जब मैं काम करने आया था इस माध्यम में तो लगता था कि ये जनता को सशक्त करने का माध्यम है।
जी बेशक।
आज ये माध्यम जनता को गुलाम करने का, अपने वश में करने का माध्यम बन गया है। ये एक वस्तु स्थिति है। आप इसको बदलना चाहते हैं, स्वागत है। मैंने बड़ी कोशिश की, मैं नहीं बदल पाया। इससे नहीं बदलता। जैसे बताया कि 200 सूचनाएं, सूचनाओं का वृत्त है, उसमें अगर एक सूचना सही है तो वो बेमानी हो जाती है ना।
जी
इतने बड़े देश में पूरा चारों तरफ से अंधेरा है, एक रोशनी आ रही है, कि वही किया। कविता थोड़ी लिख रहे हैं। डेमोक्रेसी में कविता का अपना अपना एक योगदान होता है, लेकिन ये कविता लिखने की बात नहीं है। वो तब भी कहा जाएगा अंधेरा है।
बिल्कुल। तो अंधेरा विकट है, बहुत गहरा है।
कहीं से एक रोशनी हो जाने, आ जाने के कारण उसको सवेरा नहीं कह सकते हैं। सवेरा तब कहते हैं जब पूरा बादल साफ दिखे।
ये धोखा है, कोई सवेरा नहीं है।
ये धोखा है। तो ये आप, आप मैं कह रहा हूं कि आप मत बंद कीजिए टीवी।
जी
जो मैं कह रहा हूं टीवी बंद करने के कारणों के पीछे आप उस पर सोचिए पहले, है ना, उस पर सोचिए, हाँ उस पर सोचिए और आप टीवी मत देखिए ढाई महीने तक।
उस पर सोचना वही महत्वपूर्ण। मुझे यही आपकी बात सुनकर ये लगा।
पहले मैं कहता था कि टीवी मत देखिए, फिर मुझे लगा मैं कौन होता हूँ, कुछ साल पहले था, हाँ ये मैं अपने चैनल पे भी बोल चुका हूँ।
जी
फिर मैंने इसमें संशोधन किया कि टीवी कम देखिए।
जी
अब मैं बोल रहा हूँ ढाई महीने न्यूज़ चैनल मत देखिए, अखबार मत पढ़िए, क्योंकि अब कुछ भी आप नया नहीं जानेंगे, इनके बोगस बयान जानेंगे।
नया नहीं जाने।
तो डांस ऑफ डेमोक्रेसी हो रहा है नौटंकी, आइए वोट करें वोट करें। अरे भाई उसको सूचना बताओ, जाएगा वो अखबार पढ़ के थोड़ी वोट करने के लिए तय करा, उसको पता है कि देश में चुनाव का ऐलान हो गया है, वो जाएगा।
तो स्थितियां तो विकट हैं, पर ऐसे में जो एक पुराना पत्रकार है या एक नया पत्रकार है, वो क्या कर सकता है, उसके बारे में कुछ आप कह सकते हैं?
क्या करेगा वो, अपना काम कर रहा है। जो लोग फ्रीलांस हो गए मेन स्ट्रीम छोड़ के, वो अपने आजीविका के संकट में उसी में लगे हुए हैं, बहुत अपना डेडिकेशन के साथ, बड़ी बात है। लेकिन वो व्यक्तिगत रूप से तो वो कर सकता है, लेकिन जो जिन चुनौतियों की बात मैं कह रहा हूँ उसका समाधान तो संस्थागत ही हो सकता है, व्यक्तिगत नहीं हो सकता है। हाँ, हम आप सराहना कर सकते हैं कि कोई बहुत संघर्ष कर रहा है, फ्रीलांसिंग कर रही है, वो अच्छी बात है, लेकिन वो बदल रही है पत्रकारिता के मेन स्ट्रीम जर्नलिज्म को, मैं ऐसा नहीं मानता हूँ।
जी जी वो संभव नहीं।
उसका स्केल बहुत बड़ा है मेन स्ट्रीम का। भाई आप देखें तो कई हज़ार करोड़ का जो विज्ञापन है वो फ्रीलांस तक तो नहीं पहुँचता ना, वो चुटकी भर कोई अगर कोई इंडिविजुअल यूट्यूब पे कर रहा है तो वहाँ तक पहुँचता है, लेकिन जो कई हज़ार करोड़ किसके पास पहुँच रहा है?
जी जी
उन मेन स्ट्रीम मीडिया के पास पहुँच रहा है जहाँ ये समाप्त हो चुका है।
आपने लिखा भी कि जैसे आप कुछ जेन्युइन मुद्दे भी उठाते हैं, अभी आपने लिखा नौकरी सीरीज़ आप करते हैं, उसे देखने वाले कम हैं, ये तो आ, ये एक बड़ा संकट है।
तो उससे क्या हुआ? लेकिन करने से उसका ज़िंदगी तो बदली ना है?
हाँ,
इनके ये बकवास फर्जी बयानों पे डिबेट करते रहे हैं तो, तो लोगों को मिली पचास हज़ार से अधिक लोगों को नौकरी, हाँ है ना।
तो वही मैं कह रहा कुछ तो उम्मीद है। हाँ, तो मैं यही ये सोचता हूँ।
लेकिन ये आप मत कहिए कि ये ये समाधान है, नहीं नहीं नहीं, मैं भी उसी क्राइसिस का पार्ट हूँ।
जी
ये मैं खुद को मैं इस धोखे में नहीं रखना चाहता कि हाँ ये उम्मीद है, और कोई कहता है कि ये उम्मीद है तो मुझे मैं मैं बहुत मुझे बहुत परेशानी होती है कि ये उसका पलायन है कि आप उस टफ क्वेश्चन का सामना नहीं कर पा रहे हो जो बड़ा क्वेश्चन है, तो भगा भाग के आ जा रहे हो कि नहीं ये तो ठीक है ना, तो आप शरण ले रहे हो।
जी बेशक।
एक पाठक और श्रोता को भी उस मुश्किल सवाल मुश्किल सवाल से गुजरना पड़ेगा और उसका सामना करना पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है।
हाँ, तो वो आ, आपके कहे से मैं यही समझा कि
ये सब रिकॉर्डेड है, ये सारी बातें साबित होंगी, मुझे ये पता है।
कि सवाल टीवी देखने ना देखने से ज़्यादा लोकतंत्र का है हमारे, और उसे ही बचाना है।
वो तभी बचेगा कि जब आप दर्शक बनेंगे। दर्शक को पहले फैन और फिर पार्टी का सपोर्टर बना देने से वो दर्शक खत्म हो जाता है। मेरा एक सवाल है, आपने बीजेपी को वोट दिया, दे दिया, इससे ज़्यादा आप क्या दे सकते थे?
एक आ, जी जी
तो जब आप पोलिंग बूथ से लौट के आए तो आप दर्शक बन जाइए, नागरिक बन जाइए, फिर आप सवाल करना शुरू कीजिए।
जी
लेकिन आपको क्या सिखाया गया कि जरा गार्ड करो, तुम्हारे आसपास कोई सवाल कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आप फेसबुक पे अपने बच्चों को डांटने लगे कि नहीं नहीं मोदी जी के बारे में नहीं कहना है, ये नहीं कहना है। तो वो एंकर जो है ना अपना इमेज क्रिएट कर रहा है मीडिया के जरिए इस तरह से कि क्वेश्चन करना है तो आप भी उसकी ठेकेदारी ले लेते हैं, फ्रेंचाइजी की नहीं नहीं आपको प्रधानमंत्री की आलोचना नहीं करना है, तब तक चार तब तक चार गिरफ्तार हो जाता है, पीट दिया जाता है, तो आप कहते हैं आप अरेस्ट हो जाओगे, मत करना, ये सब बहुत आजकल ज़माना ख़राब है।
जी, सरेआम पीटा जाने लगा है।
तो अगर आपको ऐसा बुजदिल इंडिया चाहिए, देखिए टीवी, लेकिन बात मेरी ही सही साबित होगी, ये मैं जानता हूं, क्योंकि मैंने एक प्रक्रिया को लंबे समय तक देखने के बाद ये बात कही है। ठीक है, गलत हो सकता हूं, लेकिन मुझे भरोसा है कि मैं गलत नहीं होने वाला हूं।
तो दोस्तों, आपने रवीश कुमार जी को सुना। दरअसल वो जो कहना चाह रहे हैं वो वही कहना चाह रहे हैं कि हमें इस लोकतंत्र को बचाना है। वो टीवी देखकर बचा बच सकता है, टीवी ना देखकर, ये अब आपको और हमको फैसला करना होगा। अच्छा, एक अलग से सवाल जहन में आया बात ख़त्म करते करते कि जैसे हमारे प्रधानमंत्री, ये इकलौते शायद प्रधानमंत्री हैं जो पूरा कार्यकाल बिना प्रेस कॉन्फ्रेंस के इनके बीत गया, और आपको भी चाहत रही कि एक बार वो समय दें। अगर वो आप समय मिलता तो आप प्रधानमंत्री से एक सवाल सबसे महत्वपूर्ण क्या पूछते?
यही कि आप इतना झूठ क्यों बोलते हैं?
यही सवाल करता पहला।
तो ये सवाल लाजवाब कर देने वाला है। तो दोस्तों सोचिए रवीश कुमार जी क्यों कह रहे हैं कि टीवी ना देखें, और अगर टीवी देखना चाहते हैं तो उसकी विविधताओं को पहचानिए, तभी इस लोकतंत्र को हम बचा सकेंगे। शुक्रिया, धन्यवाद। देखते रहिए Newsclick.